चेंज को आपने क्या नाम दिया? आभासी बल या छदम बल नाम दिया, है ना? नेक्स्ट अपने वहाँ छोटा सा कंसेप्ट आता देखो क्या? आभासी बल, या आपने नाम दे दिया इसको छदम बल, है ना? या अपन इसको सूडो फोर्सेस भी कह सकते हैं या फिक्टिशियस फोर्सेस अपन इनको बोल सकते हैं, ठीक है? जैसे जैसे मैंने कह दिया कि सपोज़ दैट आप ये ये कंडीशन अपन ले लें, जैसे मैंने कह दिया कि भाई पृथ्वी के सापेक्ष वो कोई ऑब्जर्वर क्या है, स्थिर खड़ा है। यहाँ से गाड़ी जा रही है सपोज़ दैट इस डायरेक्शन में जा रही है, जिसका एक्सेलेरेशन मैंने कह दिया सपोज़ दैट कितना है ए ज़ीरो है। एक्सेलेरेशन कितना है? ए ज़ीरो है तो अगर इसका एक्सेलेरेशन अगर ए ज़ीरो है तो देखो इसका मतलब ये प्रेक्षक कैसा स्थिर है है ना? तो इसका मतलब इस गाड़ी के सापेक्ष ये ऑब्जर्वर कौन से डायरेक्शन में ट्रेवल करता हुआ दिखाई देगा? अपोजिट डायरेक्शन में ट्रेवल करता हुआ दिखाई देगा। इसका मतलब इसका एक्सेलेरेशन कितना होगा? माइनस एम ए नोट होगा। माइनस एम ए नोट का मतलब इसके ऊपर जो बल काम करेगा वो कितना बन गया? माइनस एम ए नोट बन गया। और ये माइनस एम ए नोट है, यही अपने पास क्या कहलाता है? छदम बल कहलाता है या फिक्टिशियस फोर्स कहलाता है। तो इसका मतलब ये ऑब्जर्वर पृथ्वी के सापेक्ष स्थिर था। तो मैं कह दूँ, यदि कोई कण एस निर्देश तंत्र में स्थिर स्थिर है और एस डैश है वो एस के सापेक्ष अगर ए ज़ीरो त्वरण से गतिशील है तो जो प्रेक्षक है वो एस डैश निर्देश तंत्र के सापेक्ष माइनस ए ज़ीरो त्वरण से क्या होगा? गतिशील होगा। तो ये अपने पास इसके कोरस्पॉन्डिंग जो बल अपन परिभाषित करेंगे वो बल अपने पास क्या हो गया? छदम बल हो गया, है ना। ये लिफ्ट के लिए जब अपन ने कंसेप्ट पढ़ा था ना, वहाँ भी देखो अपन ने इस बात को अपन ने बताया था। तो यहाँ अपन छोटा सा पॉइंट लिख दें क्या, यदि एस डैश निर्देश तंत्र के सापेक्ष, यदि मैं कह दूँ, यदि कोई प्रेक्षक, यदि जैसे मैंने कह दिया पार्टिकल ले लिया कण पी एस निर्देश तंत्र में स्थिर है, एस निर्देश तंत्र में स्थिर है, और एस डैश निर्देश तंत्र जो है, S dash frame of reference जो है, एस के सापेक्ष, एस के सापेक्ष अपन ने कह दिया कि भाई ए ज़ीरो त्वरण से गतिशील है, है ना। देखो ये चीज ध्यान रखनी है, त्वरण होगा तो ही अपने पास आप सूडो फोर्सेस का कंसेप्ट लागू होगा। जिस डायरेक्शन मोशन है उसके अपोजिट डायरेक्शन में आ गया, त्वरण अगर इस डायरेक्शन में है तो उसके अपोजिट डायरेक्शन में अपने पास कंसेप्ट आएगा। ए ज़ीरो त्वरण से गतिशील है तो एस डैश के सापेक्ष पी का त्वरण कितना होगा? पी का त्वरण माइनस ए नॉट होगा, है ना।
इस अवस्था में छदम बल, है ना, आपके आरपीएससी में सवाल भी आया हुआ है। छदम बल जो है उसका मान कितना हो गया, एफ़ बराबर बन गया माइनस में एम आ गया और ए नॉट बन बल जो लगेगा वो त्वरण की विपरीत दिशा में लगेगा, है ना। जैसे जैसे अपन ये केस कहते हैं कि ये लिफ्ट का अपन एग्जाम्पल पढ़ते हैं ना, कि लिफ्ट का अपन एग्जाम्पल पढ़ते हैं कि भाई लिफ्ट में अगर अपने पास कोई एक ऑब्जर्वर अवेलेबल है इस तरीके से, है ना, अपन कह रहे हैं कि लिफ्ट जो है वो अपने पास किधर जा रही है, ए नॉट त्वरण से ऊपर की ओर जा रही है, व्यक्ति का जो वेट है वो किधर काम करेगा, नीचे की ओर काम करेगा। तो अपन क्या कहते हैं, व्यक्ति को अपना भार बढ़ा हुआ महसूस होता है। ये अपन ने पढ़ा भी था ना, एपरेंट वेट, है ना, प्रतिक्रिया बल जहाँ अपन ने पढ़ा था वहाँ पढ़ा था। प्रभावी भार, एपरेंट वेट यदि अपन इसका कैलकुलेट करें तो अपन क्या कहते हैं कि छदम बल जिस दिशा में अगर ये ए नॉट पॉइंट से अगर ऊपर की ओर जा रहा है तो किधर काम करेगा, नीचे की ओर काम करेगा, नीचे की ओर काम करेगा यानी एम जी की दिशा में काम करेगा। तो इसका मतलब प्रभावी भार जो है वो इसका कितना बनेगा, एम आ गया, जी आ गया और प्लस में कितना बन गया, एम ए नॉट बन गया। ये अपने पास कंडीशन बन गई है ना, प्रभावी भार है, या मैं इसको ऐसा लिख दूँ, एम आ गया और इंटू में कितना बन गया, जी प्लस में आ गया ए नॉट. अगर ऐसा केस होता, अगर ये लिफ्ट अगर एक समान त्वरण से नीचे की ओर आती, अगर ये लिफ्ट जो है वो एक समान त्वरण से नीचे की ओर आती, जैसे ये अपन ने कह दिया लिफ्ट अपन ने कह दी और ये अपन ने कह दिया ऑब्जर्वर कह दिया, अगर एक समान त्वरण से नीचे की ओर आती तो अपन क्या कहते हैं, व्यक्ति को अपना भार जो है वो क्या होता, घटा हुआ प्रतीत होता है, यानी एम ए जीरो किधर काम करता, ऊपर की ओर काम करता। इस कंडीशन में एम ए जीरो किधर काम करेगा, नीचे की ओर काम करेगा। तो इस कंडीशन में प्रभावी भार, प्रभावी भार जो है, प्रभावी भार कितना बनेगा, एपरेंट वेट जो बनेगा वो कितना बन गया, एम, और कितना बन गया, जी माइनस में आ गया ए नोट आ गया, है ना। प्रभावी भार कितना बना, एपरेंट वेट इक्वल्स टू कितना बन गया, M G minus A naught. तो इस कंडीशन में प्रभावी भार बढ़ जाएगा और इस कंडीशन में प्रभावी भार घट जाएगा, ठीक है। और अपन कहते हैं अगर स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु है, है ना, जैसे आप लिफ्ट में अगर जा रहे हो और लिफ्ट अगर अचानक का उसका रस्सा टूट जाए, स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु है, तो उसका एक्सेलरेशन किसके बराबर होता है, जी के बराबर होता है। तो अगर ए बराबर जी रखोगे, ए बराबर जी रखोगे तो उस कंडीशन में उसका भार कितना हो जाएगा, प्रभावी भार कितना होगा, जीरो होगा। और अगर अपने पास नियत वेग से गतिशील है, अगर कोई वस्तु नियत वेग से गतिशील है, या लिफ्ट में कह दूं अगर नियत वेग से ऊपर या नीचे की ओर गतिशील है, तो उस कंडीशन में इस एम ए नॉट का कोई कंसेप्ट लागू नहीं होगा। यानी नियत वेग से गतिशील को particle travelling with uniform velocity है ना, there will be no concept of fictitious force. उस कंडीशन में छदम बल का कोई भी कंसेप्ट अपने को काम में नहीं लेना है, है ना। तो अगर नियत वेग से है, या तीसरा केस और लिख दूं मैं यहाँ, ये बेसिकली अपन पढ़ चुके हैं इस बात को, स्वतंत्रता पूर्वक गिरती वस्तु।
स्वतंत्रता पूर्वक गिरती हुई वस्तु का भार कितना होता है? ज़ीरो होता है है ना? और मैं कह दूँ नियत वेग से गतिशील वस्तु है, कांस्टेंट वेलोसिटी से अगर कोई ये अपने पास अगर लिफ्ट ट्रेवल कर रही है उस कंडीशन में कोई भी छदम बल उसके ऊपर काम नहीं करेगा, है ना? कोई छदम बल उसके ऊपर काम नहीं करेगा। जैसे जैसे मैंने एग्जांपल कह दिया कि सपोज that ये एक रॉकेट है, ठीक है, रॉकेट में सपोज that कोई एक एस्ट्रोनॉट बैठा है जिसका वेट मैंने कह दिया, सपोज that इसका वेट मैंने कह दिया, द्रव्यमान कह दिया मैंने, द्रव्यमान देता हूँ मैं, मैंने कह दिया 80 किलोग्राम है, ठीक है, और ये रॉकेट है ऊपर की ओर, सपोज that मैंने कह दिया ए इक्वल्स टू फोर जी एक्सेलरेशन से ऊपर की ओर जा रहा है, तो मैं कह दूँ कि भाई इस एस्ट्रोनॉट का प्रभावी भार ज्ञात करो। समझ में आ रहा है ना सवाल का मतलब क्या हुआ? अपन कह रहे हैं कि भाई किसी रॉकेट में कोई अंतरिक्ष यात्री बैठा है, कोई एस्ट्रोनॉट बैठा है, और ये रॉकेट है वो अपने पास ए बराबर फोर जी त्वरण से किधर जा रहा है? ऊपर की ओर जा रहा है। अगर मैं कहता नियत त्वरण से ऊपर की ओर जा रहा है, सॉरी नियत वेग से अगर ऊपर की ओर जा रहा है तो, तो उसका प्रभावी भार कितना होता है? एट्टी इंटू जी होता है, है ना। लेकिन यहाँ मैं क्या कह रहा हूँ, नियत त्वरण से जा रहा है, नियत त्वरण से जा रहा है तो अपने पास अगर ऊपर की ओर जा रहा है तो उसका प्रभावी भार, भार इसको बढ़ा हुआ महसूस होगा तो कितना बनेगा? एम इंटू में कितना आ गया? जी प्लस ए आ गया। That means कितना बना? एम और जी ए का मान कितना बन गया? फोर जी बन गया। तो इसका मतलब रिजल्ट कितना बना? देखो फाइव एम जी आ गया। फाइव एम जी का मतलब कितना बना? पाँच आ गया और गुणा में अस्सी और गुणा में आ गया जी, यानी कितना बन गया? फोर हंड्रेड जी लिख दूं या मैं क्या लिख दूं? चार सौ किलोग्राम वेट लिख दूं, या मैं क्या लिख सकता हूं? चार सौ किलोग्राम भार लिख सकता हूं, है ना। तो अगर कोई अंतरिक्ष यात्री अगर किसी रॉकेट में बैठा है और रॉकेट यदि एक समान त्वरण से अगर ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर गतिशील है, अगर ऊपर की ओर जा रहा है, तो उस कंडीशन में उसका प्रभावी भार कितना होगा? 400 केजी वेट होगा, 400 किलोग्राम भार होगा, है ना। तो ये जो अपने पास कंसेप्ट बना प्लस फोर जी वाला, ये अपने पास कंसेप्ट अपने पास कौन सा बना? ये कंसेप्ट बना अपने पास किसका? छदम बल का। त्वरण अगर ऊपर की ओर है तो आभासी बल किधर काम कर रहा है? नीचे की ओर काम कर रहा है। त्वरण अगर नीचे की ओर है तो आभासी बल किधर काम कर रहा है? ऊपर की ओर काम कर रहा है। और यदि अपने पास त्वरण जीरो है, वेलोसिटी कांस्टेंट है, तो उस कंडीशन में अपने पास छदम बल है वो काम नहीं करेगा। तो एक तो देखो अपने पास लीनियर मोशन में फिक्टिशियस फोर्स आता है और एक आता है अपने पास रोटेशनल मोशन में फिक्टिशियस फोर्स आता है, घूर्णन गति में। तो घूर्णन गति अगर पार्टिकल करता है तो देखो उसके लिए दो प्रकार के छदम बल परिभाषित किए जाते हैं। एक तो आता है कौन सा?
अपकेंद्रीय बल, जिसको अपन कहते हैं सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, है ना। जैसे अपन क्रिया प्रतिक्रिया का नियम समझाते वक्त भी अपन कहते हैं कि भाई परिमाण में समान विपरीत दिशा में प्रतिक्रिया होती है, केंद्र की ओर अभिकेंद्रीय लग गया, बाहर की ओर अपकेंद्रीय लग गया। अपकेंद्रीय बल है, देखो घूर्णी निर्देश तंत्र है, रोटेशनल फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, वो सारे के सारे कैसे होते हैं, नॉन इनर्शियल होते हैं। अपकेंद्रीय बल जो है ये कैसा बल है, फिक्टिशियस फोर्स है, यानी जो वास्तव में वस्तु के ऊपर नहीं लगता लेकिन उसका प्रभाव महसूस किया जा सकता है। जैसे यही बात, यानी अपन कह रहे हैं इसके ऊपर छद्म बल है, ये वास्तव में कार्य नहीं करता लेकिन इसका प्रभाव अपन महसूस कर सकते हैं, है ना। सेम वही बात है, रोटेशनल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में दो तरह के फिक्टिशियस फोर्सेस आएँगे, एक तो आता है कौन सा, अपकेंद्रीय बल का प्रभाव, और दूसरा आता है कौन सा, कोरियोलिस बल। दोनों टॉपिक अपने पास इंपॉर्टेंट हैं, दोनों अच्छे टॉपिक हैं और दोनों के ऊपर एग्जाम में क्वेश्चन है वो जनरली पूछा जाता है। नेक्स्ट देखो अपन छोटा सा सवाल, छोटा सा पॉइंट अपन बात करें किसके बारे में। पहले बात करेंगे अपन अपकेंद्रीय बल, और अपकेंद्रीय बल का प्रभाव अपन पढ़ेंगे कहाँ, अपकेंद्रीय बल का प्रभाव पढ़ेंगे अपन किसके ऊपर, पृथ्वी की गति पर, है ना। हम कह रहे हैं पृथ्वी पर अपकेंद्रीय बल का प्रभाव। नेक्स्ट हेडिंग है अपकेंद्रीय बल का प्रभाव। अपकेंद्रीय बल या आपने कह दिया कैसा फोर्स है, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है, है ना, सेंट्रीफ्यूगल फोर्स है। पहली बात तो क्या कहते हैं, अपकेंद्रीय बल है, ये अपने पास कैसा बल है, छद्म बल है, फिक्टिशियस फोर्स है, ठीक है। दूसरी बात, सिर्फ और सिर्फ इसमें रोटेशनल फ्रेम ऑफ रेफरेंस में, घूर्णी निर्देश तंत्रों में। में दिखाई देता है, में प्रभावी होता है, ऐसे लिख देते हैं। यानी इसका प्रभाव जो है ना वो अपने पास तभी महसूस किया जा सकता है कि जब अपने फ्रेम ऑफ रेफरेंस कैसा हो, रोटेशनल हो। यानी पृथ्वी के ऊपर अगर आप खड़े हो तो पृथ्वी अपने पास कैसा फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, रोटेशनल फ्रेम ऑफ रेफरेंस है, तो पृथ्वी के ऊपर अपकेंद्रीय बल का प्रभाव महसूस किया जा सकता है ना। जैसे जनरल साइंस में सवाल भी आता है कि भाई दूध से क्रीम का निकालना अपने पास कौन से बल पर आधारित है, अपकेंद्रीय बल पर आधारित है, है ना। या अपन कहते हैं अपकेंद्रित्र या सेंट्रीफ्यूज जो है वो कौन से सिद्धांत पर काम करता है अपने पास, यही अपने पास अपकेंद्रीय बल के सिद्धांत पर काम करता है। तो रोटेशनल फ्रेम ऑफ रेफरेंस के ऊपर जो ऑब्जर्वर अवेलेबल है वो ऑब्जर्वर जो है वही अपने पास सेंट्रीफ्यूगल फोर्स को ऑब्जर्व कर सकता है। अगर अपने पास, अगर ऑब्जर्वर है, अगर रोटेशनल फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस से बाहर है तो वो अपकेंद्रीय बल के प्रभाव को महसूस नहीं करेगा, ठीक है? पृथ्वी जो है, पृथ्वी घूर्णी निर्देश तंत्र है, अर्थ जो कैसा रोटेशनल फ्रेम ऑफ़ रेफरेंस है ना, पृथ्वी है, वो घूर्णी निर्देश तंत्र है, इसलिए पृथ्वी पर इसका प्रभाव परिभाषित होता है, यानी डिफाइन किया जा सकता है, ठीक है? पृथ्वी अगर घूर्णन कर रही है तो उसका कोणीय वेग, एंगुलर वेलोसिटी, घूर्णन कर रही है, एंगुलर वेलोसिटी फॉर्मूला कितना होता है? देखो टू पाई अपॉन टी या इक्वल्स टू कितना बन गया, टू इंटू में थ्री पॉइंट वन फोर आ गया, टी का मान twenty four hour, twenty four hour का मतलब एक आर में सिक्सटी मिनट और एक मिनट में कितनी सेकंड होगी, सिक्सटी सेकंड होगी। सॉल्व करें तो ये रिजल्ट आता अपने पास seven point two nine into ten to power minus five और कितना बन गया, रेडियन पर सेकंड बन गया, है ना। इसी तरीके से अगली बात, अगर पृथ्वी के ऊपर, पृथ्वी की अगर घूर्णन के कारण यदि अपन अपकेंद्रीय बल का प्रभाव ज्ञात करें तो अपन ने क्या कहा कि घूर्णी निर्देश तंत्रों में देखो दो तरह के छद्म बल लगेंगे। घूर्णी निर्देश तंत्र में दो प्रकार के छद्म बल है ना, सिर्फ रिजल्ट अपने को ध्यान रखना, बाकी सारी इंट्रोडक्टरी बातें। कौन कौन से, एक तो लगता है देखो अपने पास अपकेंद्रीय बल और दूसरा है, दूसरा आ गया अपने पास कोरियोलिस बल। अपकेंद्रीय मतलब आपने कह दिया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स और कोरियोलिस को आपने कह दिया कोरियोलिस फोर्स, ठीक है। इन दोनों का देखो छोटा छोटा एक्सप्रेशन दिए जाते हैं अपने पास। क्या इसका एक्सप्रेशन आता है माइनस एम इंटू में ओमेगा क्रॉस में आ गया, ओमेगा क्रॉस में आ गया आर. जैसे अपने पास देखो फॉर्मूला क्या होता है, एफ बराबर आप कहते हो सेंट्रीपिटल फोर्स क्या होता है, एफ बराबर M V square upon R, P बराबर आर ओमेगा, तो कितना बना एम आर ओमेगा स्क्वायर, तो देखो है ना, और उसकी अपोजिट डायरेक्शन में काम करेगा तो फैक्टर अपने पास बेसिकली वही है, एम आर ओमेगा स्क्वायर वाला ही फैक्टर है, है ना। फिर सिंबल क्या बन गया, माइनस बन गया। आर है, आर अपने पास क्या बना, पोजीशन वेक्टर बना। कैसे वो अपन कैलकुलेट करेंगे अपन, इसका फॉर्मूला आता है minus two M omega cross में आ गया we dash. अब देखो we dash और आर क्या है, है ना, we dash और आर क्या है, ये दो चीज़ अपने लिए इंपॉर्टेंट है। अपन कहें कि भाई अपने पास देखो ओमेगा तो क्या बन गया, कोणीय वेग बन गया, आर पोजीशन वेक्टर है और we dash अपने पास क्या बनी, वेलोसिटी बनी। वेलोसिटी किसकी, अपन कहते हैं यदि पृथ्वी पर, यदि पृथ्वी पर, है ना, इसके रिजल्ट अपने को ध्यान रखने हैं, बाकी सारी इंट्रोडक्टरी बातें से रिजल्ट के ऊपर सवाल पूछा जाता है, है ना। पृथ्वी पर लैम्डा अक्षांश पर, लैम्डा अक्षांश पर एक फ्रेम ऑफ रेफरेंस मान लें, एक निर्देश तंत्र उपस्थित है जिसकी अक्ष, अक्ष इधर पूर्व दिशा की ओर, वाई अक्ष उत्तर दिशा की ओर तथा जेड अक्ष, तथा जेड अक्ष ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर है। तो इस निर्देश तंत्र में, तो इस निर्देश तंत्र में, इस निर्देश तंत्र में देखो, जैसे मैं इसका डायग्राम बनाता हूँ, है ना, सिर्फ देखो मैं दोबारा वही बात कर रहा हूँ, सिर्फ अपने को इसके रिजल्ट ध्यान रखने हैं, है ना, सिर्फ रिजल्ट अपने लिए इंपॉर्टेंट हैं, बाकी सारी की सारी बातें अपने पास इंट्रोडक्टरी हैं, है ना। अभी तक जो अपन ने बात की सिर्फ ये दो फॉर्मूला इंपॉर्टेंट है, उन दो फॉर्मूला जो कंपोनेंट आ रहे हैं उसके बारे में अपन बात कर रहे हैं ना। जैसे अपन ने कह दिया कि भाई सपोज that ये अपनी अर्थ है, है ना, ये अपनी अर्थ है, ठीक है। ये मैंने कह दिया कि भाई ये तीन अपना डायरेक्शंस आ गई, एक डायरेक्शन आपने ले ली, एक्स डायरेक्शन ले ली, एक आपने वाई ले ली और एक आपने क्या ले ली, जेड डायरेक्शन ले ली। ये कोई पॉइंट ले लिया पी, है ना, ये कोई पॉइंट ले लिया आपने पी, जिसका अक्षांश मैंने कितना कहा, इसका अक्षांश कितना है लैम्डा। इसके ऊपर तीन फ्रेम ऑफ रेफरेंस अपन ने मान लिया। एक तो अपन ने कह दिया एक्स डैश डायरेक्शन है, एक मैंने कह दिया वाई डैश डायरेक्शन है, और ये परपेंडिकुलर ऊपर की ओर है ना, बाहर की ओर, ये डायरेक्शन कौन सी बन गई अपने पास, जेड जेड डैश डायरेक्शन आ गई। पृथ्वी जो वो इस तरीके से अपने पास क्या कर रही है? घूर्णन कर रही है। ये डायरेक्शन आपने डिफाइन कर दी, किसके लिए डिफाइन कर दी? ओमेगा के लिए डिफाइन कर दी। ये अर्थ का सेंटर आ गया। ये सपोज मैंने कह दिया यहाँ का सेंटर आ गया, ये इसका पोजीशन वेक्टर मैंने कह दिया सपोज कितना है? आर वेक्टर. फॉर्मूला जो अपन कह रहे थे ना, क्या माइनस एम ओमेगा आ गया, क्रॉस में अपने पास कितना बन गया? ओमेगा क्रॉस में आ गया आर, है ना? ये आर अपने पास वो फैक्टर है। अब देखो इसी डायग्राम को मैं बिल्कुल शॉर्ट में बनाता हूँ, है ना, जो अपने को ध्यान रखना अपन कह सकते हैं। जैसे अपन ने कह दिया ये अपने पास सेंटर आ गया, ये मैंने कह दिया कि भाई लैम्डा अक्षांश की अपन बात कर रहे हैं, ये भूमध्य रेखा आ गई, ठीक है। ये कोई पॉइंट आ गया सपोज एट पी, जो भूमध्य रेखा से कितने डिग्री का कितने अक्षांश पर अवेलेबल है, लैम्डा अक्षांश पर, है ना। थ्री में डायग्राम है, कैसे भी आप डायग्राम बना सकते हो। ये पॉइंट मैंने कह दिया ओ है, ये पॉइंट कह दिया आपने, क्या कह दिया, इस पॉइंट को कह दिया आपने ओ डैश कह दिया, ठीक है। ये इस पॉइंट का पोजीशन वेक्टर आपने कह दिया कितना बता दिया, ये अपन ने बता दिया आर वेक्टर. ये अर्थ की रेडियस के बराबर, क्यों? क्योंकि पृथ्वी के सरफेस पर है, है ना। अर्थ के सरफेस आप पर आपने पॉइंट लिया तो ये कितना बन गया, कैपिटल आर बन गया। ये एंगल are है तो ये एंगल भी कितना होगा, आ, ये आर है, ये एंगल लैम्डा, तो ये एंगल भी लैम्डा होगा। अब तीन फ्रेम ऑफ रेफरेंस आपने मान लिए, आपने कह दिया, सॉरी तीन डायरेक्शन आपने मान ली, एक्स डैश तो मान लिया पूर्व की ओर, वाई डैश मान लिया आपने नॉर्थ की ओर, और आपने कह दिया जेड डैश अपने पास किधर है, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर है। इसका मतलब इधर जो यूनिट वेक्टर बना वो तो I dash cap, इधर जो यूनिट वेक्टर बना वो जे डैश कैप, और इधर जो यूनिट वेक्टर बना वो अपने पास क्या हो गया, के डैश कैप हो गया। ओमेगा की डायरेक्शन आपने क्या कह दी, परपेंडिकुलर ले ली, तो ये अपन ने कह दिया कौन सी डायरेक्शन आ गई, ओमेगा की डायरेक्शन आ गई, अर्थ का कोणीय वेग आ गया। ये अगर लैम्डा है तो ये एंगल कितना बना, 90 माइनस लैम्डा बना। ये अगर लैम्डा तो कितना बना, 90 माइनस लैम्डा, और ये एंगल अपने पास कितना बन गया, देखो लैम्डा बन गया। तो यहाँ से अगर मैं ओमेगा, देखो सिर्फ रिजल्ट ध्यान रखना है अपने को, ओमेगा का मान निकालूं तो देखो जे डैश कैप में कंपोनेंट कितना बनेगा, इधर तो कंपोनेंट आएगा ओमेगा आ गया और कितना बन गया, कोस ऑफ लैम्डा बन गया, प्लस में के डैश कैप में कंपोनेंट कितना बन गया, ओमेगा आ गया और कितना बन गया, साइन लैम्डा बन गया। अब आर के कंपोनेंट अगर मैं निकालता हूँ, आर के कंपोनेंट देखो क्या बनेंगे, आर के कंपोनेंट अगर आर अपने पास कौन सी डायरेक्शन में है, आर अपने पास देखो इस डायरेक्शन में है, यूँ है, है ना। अब मैंने कहा ये लैम्डा है और ये वाला एंगल जो है, ये वाला एंगल कितना बनता है, देखो 90 माइनस लैम्डा। क्यों? क्योंकि देखो ये वाई डैश हुआ, ये जेड डैश हुआ, वाई डैश और जेड डैश क्या होंगे, परपेंडिकुलर होंगे, तो अगर ये डायरेक्शन जेड डैश है तो ये क्या बनेगी, minus Z dash minus K dash cap. तो वाई डैश जेड डैश के बीच में अगर एंगल 90 डिग्री है तो वाई डैश और माइनस जेड डैश के बीच में एंगल भी कितना होगा, 90 डिग्री होगा। तो ये एंगल 90 लैम्डा, तो ये एंगल कितना बनेगा, 90 माइनस लैम्डा बनेगा। तो अब देखो ये आर है, इसके कंपोनेंट निकालने हैं। इसके कंपोनेंट अपन कहते हैं जिस डायरेक्शन के साथ एंगल बनता है उधर तो क्या आता है? कोस आता है और परपेंडिकुलर डायरेक्शन में क्या आता है? साइन आता है। इसका कंपोनेंट देखो आप इधर निकालो। डायरेक्शन एरो किधर है? अंदर की ओर है। तो देखो तीर का निशान, इसका कंपोनेंट जो आएगा वो किधर आएगा? इसके कैप के हिसाब से समझो आप। ऐसी कंडीशन बनी, कैप की तरह देखो ऊपर की ओर है तो कौन से डायरेक्शन बन गया? के डैश कैप डायरेक्शन बन गया। तो क्या बन जाएगा? Plus K dash cap direction में आ जाएगा। अब इसका कंपोनेंट आप निकालो इस डायरेक्शन में तो ये किधर बना? वाई डैश तो है इस डायरेक्शन में, कंपोनेंट किधर आ रहा है? नीचे की ओर आ रहा है। तो इसका मतलब आर सदिश में क्या लिख सकता हूँ? आर सदिश मैंने क्या लिखा? अगर ये यूँ था, कौन से डायरेक्शन में आया? माइनस में। माइनस में जे डैश कैप में आ गया, आर आ गया साइन ऑफ़ लैम्डा और प्लस के डैश कैप में कितना बन गया? आर और कितना बन गया? कोस ऑफ़ लैम्डा बन गया। ठीक है? अब देखो अगर मैं अपकेंद्रीय बल का जो मैंने फॉर्मूला लिखा था, उस अपकेंद्रीय बल के फॉर्मूले को अगर मैं सॉल्व करता हूँ, है ना, उस अपकेंद्रीय बल के फॉर्मूले को अगर मैं सॉल्व करूँ तो देखो जो रिजल्ट बनता है वो अपने पास कैसा बनता है, यानी आपने कह दिया सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, अपकेंद्रीय बल, अपकेंद्रीय बल का अगर अपन फॉर्मूला निकालें तो वो फॉर्मूला अपकेंद्रीय बल के सापेक्ष कितना था? माइनस में कितना बना? एम ओमेगा क्रॉस में आ गया ओमेगा और क्रॉस में आ गया आर. अगर मैं अपकेंद्रीय त्वरण निकाल दूं, है ना, सेंट्रीफ्यूगल अगर एक्सेलरेशन निकालूं, त्वरण निकालूं, इसको मैंने रिप्रेजेंट किया किसके ऊपर? लैम्डा अक्षांश वाले बिंदु के ऊपर। लैम्डा अक्षांश का मतलब क्या हुआ कि जो भी पॉइंट P है पृथ्वी की इक्वेटोरियल लाइन, उसकी भूमध्य रेखा से जो एंगल बना रहा है वो एंगल क्या होगा? उसका अक्षांश कहलाएगा। अगर ये अपने पास लैम्डा का मान जीरो है, इसका मतलब इक्वेटोरियल हो गया, और लैम्डा का मान 90 डिग्री है तो कहाँ पहुंच गए आप? पोल्स पर पहुंच गए या ध्रुवों पर पहुंच गए, है ना। तो जी लैम्डा का जो मान आता देखो ये अपने पास कुछ इस तरीके से आता, माइनस के डैश कैप, ये पार्ट अपने पास इंपॉर्टेंट कह सकते हो आप, G minus omega square R, और यहाँ फैक्टर आता अपने पास कोस स्क्वायर लैम्डा, और माइनस में आता है जे डैश कैप, और इंटू में आता है अपने पास omega square R sine lambda cos lambda. मतलब क्या हुआ कि जी का जो मान है, गुरुत्वीय त्वरण का मान है, वो हमेशा किधर होता है? देखो पृथ्वी के केंद्र की ओर उसकी दिशा ली जाती है। लेकिन यहाँ जो अपने पास अपकेंद्रीय त्वरण आ रहा है वो अपने पास क्या आ रहा है? एक प्लेन में आ रहा है, और वो प्लेन कौन कौन बना रहा है? माइनस जे डैश कैप बना रहा है और माइनस के डैश कैप बना रहा है। माइनस जे डैश कैप का मतलब क्या हुआ? ये वाई डैश था तो ये माइनस जे डैश बनेगा। ये अपने पास क्या था? अपवर्ड डायरेक्शन में के डैश कैप था तो ये क्या बना? माइनस के डैश कैप बना। इसका मतलब ये हुआ कि अपकेंद्रीय बल के कारण पहले जो गुरुत्वीय त्वरण, पहले जो गुरुत्वीय त्वरण कौन से डायरेक्शन में था? माइनस के डैश कैप में डिफाइन किया जाता था, अब वो माइनस जे डैश और माइनस के डैश द्वारा मिलकर बनाए गए प्लेन में डिफाइन किया जा रहा है। इसका मतलब ये डायरेक्शन तो ले लिया आपने कितनी, ये डायरेक्शन तो आगे देखो माइनस के डैश कैप, ये डायरेक्शन है आपके पास कितनी, माइनस में आ गया जे डैश कैप, परपेंडिकुलरली होंगी, और ये अपने पास इनका रिजल्टेंट आ गया जिसको आपने कह दिया जी लैम्डा कह दिया, और ये कंपोनेंट, ये एंगल मैंने कह दिया सपोज that कितना है, थीटा है, ठीक है? तो ये कितना बना? जी लैम्डा का मान देखो कितना बना। यहाँ से जी लैम्डा का मान निकालोगे तो मैग्नीट्यूड निकालते हो आप, है ना? आर बराबर I cap x plus j cap y plus k cap z. तो आर मैग्नीट्यूड कितना आता है अपने पास? X square plus y square plus z square का रूट, है ना? वैसे ही के डैश कैप का कंपोनेंट अपने पास कितना है? G minus omega square r और बन गया कोस स्क्वायर लैम्डा का होल स्क्वायर प्लस में ये कितना बन गया? Omega raise to power four r square sine lambda और कितना बन गया? कोस ऑफ़ लैम्डा बन गया। इसका मतलब जी लैम्डा का मान अपन क्या लिखते हैं? अप्रोक्सीमेटली बराबर आ गया। ओमेगा का मान अपन ने कहा seven point two nine into ten to power minus twenty minus five के ऑर्डर का था, छोटा था, इसको अपन ने क्या लिख दिया? लगभग बराबर लिख दिया किसके? G minus omega square r और कितना बन गया? कोस स्क्वायर लैम्डा। ध्यान हो तो जहाँ अपन ने गुरुत्वीय त्वरण पढ़ा था, ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन पढ़ा था, ग्रेविटेशन वाला चैप्टर पढ़ा था, वहाँ अपन ने इस पॉइंट को मेंशन किया था कि भाई पृथ्वी के घूर्णन के कारण, पृथ्वी के रोटेशन के कारण जो है वो गुरुत्वीय त्वरण में परिवर्तन होता है। वो परिवर्तन कितना है? ये वाला परिवर्तन हुआ। और ये परिवर्तन कितना था? पॉइंट ज़ीरो थ्री का चेंज था, है ना? दो तरीके से अपन ने चेंजेस चेंजेस अपन ने बताए थे। तो g lambda equals to g minus omega square r cos square lambda आ गया। और यदि यहाँ से इस एंगल का मान मैं निकालूं, एंगल का मान जो है वो देखो अपने पास कितना बना, tan of theta, tan of theta equals to component निकाल सकते हैं अपन। टेन ऑफ़ थीटा है तो जे डैश कैप डायरेक्शन में कंपोनेंट कितना, omega square r sine lambda cos lambda और अपॉन में क्या लिख दिया, g minus omega square r है ना, तो अपन ने क्या दिया, अप्रोक्सीमेटली वैल्यू लिख दी अपन ने किसके बराबर, जी के बराबर। इस कंपोनेंट को अपन ने क्या कर दिया, नेगलेक्ट कर दिया। मैं एक बार लिख देता हूँ उसको, ओमेगा स्क्वायर आर और ये कितना बन गया, कोस स्क्वायर लैम्डा बन गया। या टेन ऑफ़ थीटा की आपने अप्रोक्सीमेट वैल्यू ले ली क्या, omega square r sine lambda cos lambda और अपॉन में बन गया जी। या टेन थीटा का मान आपने ले लिया कितना, ओमेगा स्क्वायर आर, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दो तो कितना बना, साइन टू लैम्डा, है ना, टू से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई कर दिया और अपॉन में कितना बन गया टू जी। तो इस टॉपिक में आप केंद्रीय बल के प्रभाव में जो बातें अपन ने पढ़ी हैं उनमें अपने पास दो फैक्टर यहाँ से अपने पास इंपॉर्टेंट निकल के आए। पहला फैक्टर तो क्या, अपकेंद्रीय त्वरण का एक्सप्रेशन कौन से प्लेन में आया, माइनस ए डैश कैप और minus k dash cap plane में होगा। दूसरी बात, अपने पास कितना इफेक्ट पड़ा जी लैम्डा बराबर g minus omega square r cos square lambda. और तीसरी बात, अपने पास वो अपनी इनिशियल डायरेक्शन कौन सी थी, माइनस के डैश कैप, पृथ्वी के केंद्र की ओर है ना। के डैश कैप अपने किधर लिया था, ऊर्ध्वाधर ऊपर की ओर लिया था, है ना, वर्टिकली अपवर्ड डायरेक्शन में लिया था। माइनस के डैश कैप किधर होगा, इनवर्ड डायरेक्शन में होगा। तो इनवर्ड डायरेक्शन कोरस्पॉन्डिंग एक्सेलरेशन कितना बना, g minus omega square r cos square lambda बना। तो मैं कह रहा हूँ माइनस के डैश कैप से कितने एंगल से वो डिस्प्लेस होगा, इतने एंगल से वो डिस्प्लेस होगा। Tan of theta equals to omega square r upon two g और कितना बन गया, साइन ऑफ टू लैम्डा बन गया, ठीक है।
अब अगर मैं कह दूं, देखो इसके लिए केस अपन कह दें, केस अपन कह दें कि यदि लैम्डा बराबर ज़ीरो है, दूसरा केस में कह दूं लैम्डा बराबर कितना है, 90 डिग्री है, और तीसरा केस में कह दूं अगर लैम्डा बराबर कितना है, 45 डिग्री है, है ना। तो एक तो अपने पास ये वाला पॉइंट इस पूरे टॉपिक में, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है, ये पॉइंट इंपॉर्टेंट है और ये वाला पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है। तो देखो लैम्डा बराबर ज़ीरो है, लैम्डा बराबर ज़ीरो तो साइन ज़ीरो कितना बन गया, ज़ीरो बन गया। लैम्डा बराबर 90 डिग्री है तो कोस लैम्डा कितना बन गया, ज़ीरो बन गया। यानी ये तो अपने पास कहाँ बना, ये तो बना भूमध्य रेखा पर, और ये अपने पास कहाँ बना, ये बना ध्रुवों पर, है ना, पोल्स पर, ठीक है। इस कंडीशन में कितना बना, इस कंडीशन में भी थीटा का मान कितना आ गया, ज़ीरो आ गया। इसका मतलब क्या हुआ, यानी मध्य रेखा पर और ध्रुवों पर अपकेंद्रीय बल का कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा इस कंडीशन में, है ना। यानी जो दिशा जो थी, दिशा अपने पास किधर होगी, यानी दोनों कंडीशन में, दोनों कंडीशन में थीटा का मान कितना है, ज़ीरो है। इसका मतलब जी लैम्डा की दिशा, डायरेक्शन जो है वो किधर होगी, माइनस के डैश कैप दिशा में होगी, ठीक है। डायरेक्शन जो होगी वो किधर होगी, पृथ्वी के केंद्र की ओर होगी। और मैक्सिमम डेविएशन कहाँ आएगा, अधिकतम जो परिवर्तन आएगा वो कहाँ आएगा, ये अपने पास एक्सप्रेशन है, साइन टू लैम्डा पर डिपेंड कर रहा है। तो साइन टू लैम्डा की मैक्सिमम वैल्यू, साइन थीटा की मैक्सिमम वैल्यू कितनी होती है, वन होती है। वन कब, जब टू लैम्डा का मान कितना हो, 90 डिग्री हो, टू लैम्डा का मान 90 डिग्री हो, इसका मतलब लैम्डा का मान कितना हो, 45 डिग्री हो, तो उस कंडीशन में जो मैक्सिमम डेविएशन आएगा, टेन थीटा का मान जो मैक्सिमम बनेगा वो मैक्सिमम कितना बनेगा, ओमेगा स्क्वायर आर अपॉन में आ गया टू जी, या थीटा का मान, थीटा मैक्सिमम अपने पास कितना बन गया, tan inverse omega square R upon में आ गया, है ना। इस एक्सप्रेशन को अपन ग्रेविटेशन वाले यूनिट में पढ़ चुके हैं, तो थीटा बराबर कितना बन गया, tan inverse omega square R upon two G. ये तो बन गया मैक्सिमम डेविएशन। भूमध्य रेखा पर और ध्रुवों पर, इक्वेटोरियल लाइन पर और पोल्स पर अपने पास ग्रेविटेशन की जो डायरेक्शन होगी वो किधर होगी, पृथ्वी के केंद्र की ओर ही होगी, है ना। लेकिन अगर आप किसी दूसरे अगर अपने पास केस में अगर जाते हो तो उस कंडीशन में रिजल्टेंट जो अपने पास ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन है उस वो अपने पास क्या बनेगा, प्लेन में बनेगा। उसकी दिशा पृथ्वी के केंद्र की ओर नहीं होकर किसी न किसी एंगल पर होगी, और वो एंगल अपने पास कितना होगा, वो एंगल अपने पास इतना होगा। तो ये कहलाता अपने।